टेट से पहले शिक्षक भर्ती को लेकर छात्रों की तरफ से कुछ मांग रखी जा रही है। क्या टेट से पहले शिक्षक भर्ती आ सकती है? क्या प्रस्ताव रखा जा रहा है? क्या लाखों जो छात्र हैं उनके सपने टूट जाएंगे? और साथ ही फ्रेंड्स, यूपी टेट परीक्षा को लेकर बेसिक शिक्षा विभाग के सचिव यानी कि अनामिका मिश्रा जी का क्या आदेश दिया गया है, क्या नए प्रस्ताव रखे गए हैं, नई डेट कब तक पूरा फाइनलाइज होगा, सब कुछ आप सभी को इस वीडियो में बताया जाने वाला है। Hello friends, welcome to our channel. Friends, आज की हम वीडियो में जानेंगे सब कुछ बहुत ही सेपरेट तरीके से। Hello friends, welcome to our channel. तो चलिए फ्रेंड्स, सब कुछ हम सेपरेट तरीके से डिस्कस करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पे नए आ गए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है, आप लाइक कर सकते हैं और जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं उनको ज़रूर शेयर करिएगा। सबसे पहले फ्रेंड्स, अगर यहाँ बात की जाती है कि क्या शिक्षक भर्ती आपकी टेट से पहले आ सकती है, क्योंकि ई पेपर वाले भैया ने भी एक आर्टिकल मॉर्निंग को पब्लिश किया था जो कि अभी आपके स्क्रीन पर है। भर्ती निकली तो लाखों के सपने हो जाएंगे, टूट जाएंगे, बिखर जाएंगे। जी हाँ फ्रेंड्स, क्योंकि देखिए यहाँ दो गुट बट रहा है। अभी जिन्होंने टेट पास नहीं किया है वो ये चाहते हैं कि जो भर्ती है वो टेट जो फॉर्म है उसे हम क्वालिफाई कर ले उसके बाद से आए। और आपने देखा होगा दो साल से अभ्यर्थियों ने टीईटी का परीक्षा नहीं दिया, इंतज़ार कर रहे थे क्योंकि बीच में कोविड नाइन्टीन था, इसलिए परीक्षाएं नहीं हुई। लेकिन फ्रेंड्स, यहाँ जो भी प्रशिक्षु टेट पास कर चुके हैं उनका ये कहना है भर्ती आनी चाहिए, हम क्यों रुके। तो क्या ऐसा हो सकता है? क्या टेट से पहले नई शिक्षक भर्ती आ सकती है? तो फ्रेंड्स देखिए, अगर ऐसा होगा तो कहीं ना कहीं ये फिर से पूरा मैटर कोर्ट में जाएगा, क्योंकि जो भी अभी अभ्यर्थी हैं उनकी क्या गलती है जब बीच में कोविड नाइन्टीन था और जब एग्जाम था तो आपने देखा, मतलब लग रहा है कि ये आपकी मुख्य परीक्षा है, ठीक है, प्री ना होकर मेंस हो गई है, तो आपकी परीक्षा रद्द कर दी गई paper leak के कारण। और इसके घेरे में, संदेह घेरे में हम आपको यहाँ बता देते हैं कि paper leak तो है ही, और जो एसटीएफ है अब पीएनपी पर भी संदेह जो है जताए जा रहे हैं कि क्या पीएनपी की तरफ से भी कुछ किया गया है, तो एसटीएफ इसकी भी जांच कर रही है। क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन वो तो आपको जल्द ही पता चलेगा। लेकिन अभी अगर हम यहाँ बात करें तो अभ्यर्थियों की मांग ये भी रखी गई है, अगर नई शिक्षक भर्ती की मांग की जा रही है अभ्यर्थियों की तरफ से, तो जिन्होंने भी, जो भी अभ्यर्थी हैं जिन्होंने अभी टेट पास नहीं किया है, तो उनके लिए ये कहा गया है कि जिसका कोविड नाइन्टीन के कारण टीटी का आयोजन नहीं हो पाया, तो ऐसे में शिक्षक भर्ती का इंतज़ार कर रहे अभ्यर्थियों की जो संख्या है वो भी बढ़ गई है।
और अभ्यर्थियों का कहना है कि टीईटी दोबारा आयोजन कराने और परीक्षा परिणाम घोषित करने में लगभग डेढ़ से दो महीने तो आपके लग जाने वाले हैं। ठीक है, इस बीच नई भर्ती का अगर विज्ञापन जारी हुआ तो आवेदन जो है फंस जाएगा, फ्लैश करेगा, है ना। तो आवेदन जो भी अभ्यर्थी हैं उनकी मांग है कि परिणाम इस प्रकार से व्यवस्थित किया जाए कि अगर शिक्षक भर्ती आती भी है, निकलती भी है, तो इसमें टीईटी 2021 अभ्यर्थियों को भी शामिल किया जाए, उनको भी मौका दिया जाए। तो ये पूरी बात इन दोनों जो भी अभ्यर्थी पास कर चुके हैं और जो भी अभ्यर्थी अभी टीईटी का एग्ज़ाम देने वाले हैं उनकी ये बात रखी गई है। और फ्रेंड्स बिल्कुल सही है, जब लगभग 21 लाख प्रशिक्षु कम नहीं होते हैं, ठीक है, बाकी बहुत सारे ऐसे प्रशिक्षु हैं जिन्होंने टेट पास करके रखा है कि नई भर्ती आए तो हम लोग परीक्षा दें, टीचर बने। लेकिन उन सपनों का क्या जो सरकार, आप देख सकते हैं शासनादेश भर्ती आती है, एक भर्ती आती है, पाँच साल कोर्ट में रहता है, तब जाके कहीं ना कहीं कैसे कैसे करके कंप्लीट होता है। तो ये तो देखिए ये बात साफ है फ्रेंड्स, टेट के बाद ही कहीं ना कहीं आपको शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगा। ठीक है, अब बात यहाँ ये आ जाती है कि टेट की जो परीक्षा होगी वो कब तक होगी। तो जैसे कि हमने बताया, बेसिक शिक्षा विभाग की सचिव जो है अनामिका मिश्रा जी, हाल ही में मीटिंग हुई और उस उनके अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि अभी देखिए 26 दिसंबर जो डेट कहा जा रहा था तो एकमात्र ये प्रेडिकेट किया गया था और कुछ नहीं। अभी तक कोई भी शासनादेश की तरफ से आदेश इस पर नहीं दिया गया है, न मोहर लगा है। तो कब तक? तो फ्रेंड्स देखिए अनामिका मिश्रा जी की तरफ से ये कहा गया है कि दिसंबर में हमारी कोशिश है कि आप सभी का एग्जाम करा ले। अब मुश्किलें क्या हो रही हैं कि सी टेट का भी एग्जाम होने वाला है, ठीक है, 16 दिसंबर से लगभग 13 जनवरी तक, और ये एग्जाम इतना लंबा चल रहा है, मतलब कहीं ना कहीं आप मान सकते हैं कि दिन जो है रविवार ही होगा। अब देखिए बेसिक तो बेसिक शिक्षा विभाग की सचिव जो है उनका यही कहना है कि अभी जांच चल रही है कि दिसंबर में जो भी संडे है देखा जा रहा है कि किस दिन एग्जाम होना है और किस दिन एग्जाम नहीं होना है, और उसी पर अभी चर्चाएं चल रही है और उसी की जो भी है आगे की प्रक्रिया चल रही हैं। ठीक है, तो अभी तक कोई भी डेट जो है फाइनल नहीं किया गया है आपके टेट एग्जाम को लेकर। अभी जो मीटिंग्स हुई उसमें यही है कि जो है आपका जो भी जांच की प्रक्रिया यानी कि देखा जा रहा है कि किस दिन, क्योंकि सीटेट का भी एग्जाम होने वाला है तो ये इसलिए मुश्किलें हो रही हैं। बस इतना ही कहा गया है कि कोई भी आ, फैसला लिया जाता है, कोई भी आदेश दिया जाता है तो आप सभी को सूचित कर दिया जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए आप सभी सीटेट की तैयारी अच्छे से करिए। ठीक है, सीटेट उसके बाद से आप टेट, क्योंकि लगभग दोनों का सिलेबस सेम ही है, तो आप सभी अच्छे से तैयारी करिए। आप जो आपका एग्जाम है कहीं ना कहीं एक साथ ही होने वाला है। अब देखिए दिक्कतें इसलिए हो रही हैं कि फ्लैश ना हो ये दोनों एग्जाम, क्योंकि दोनों विभाग एक ही हैं। ये अलग बात है कि आपका सीटेट सीबीएसई कराता है और टेट आपका पीएनपी कराता है। तो फ्रेंड्स अब बस हम यही कहेंगे, नए डेट का आदेश आने तक आप सभी वेट करिए, अच्छे से तैयारी करिए। बाकी टीईटी के बाद ही आपकी नई शिक्षक भर्ती आने वाली है, जल्द से जल्द टीईटी हो, ठीक है, उम्मीद यही है। आगे कोई भी अपडेट आता है तो आप सभी को इस चैनल पे दी जाएगी। बने रहे चैनल के साथ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक कर सकते हैं और जो भी आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं उनको ज़रूर शेयर करिएगा। Thanks for watching, take care.